नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव भारद्वाज, को फाउंडर Realty Rhinos, और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए एक लेके आया हूं कंपैरिजन बिटवीन डीएलएफ का जो नया प्रोजेक्ट आ रहा है sector 63 golf course extension road पे Gurgaon में, और वहां पे जो एक एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है पुरी अरावलीज जो अंडर कंस्ट्रक्शन ही है, जो कुछ टाइम पहले लॉन्च हुआ था। तो कुछ बायर्स इन्वेस्टर कंफ्यूज हो रहे थे कि उनको कहां पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, कौन सा बेटर प्रपोजिशंस रहेगा, फ्यूचर किसका बेटर रहेगा, कहां पे अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आएगा। तो इन दोनों प्रोजेक्ट्स के अंदर कंपैरिजन को लेके काफी लोग कंफ्यूज थे। तो I thought of recording a complete entire video to compare all these two projects, DLF sector 63 golf course extension road and Puri Aravali sector 61 again golf course extension road. तो यहाँ पे मैं आपको मल्टीपल uh, अलग अलग पैरामीटर्स के ऊपर, लगभग 17 पैरामीटर्स के ऊपर इन दोनों प्रोजेक्ट्स का कंपैरिजन करने जा रहा हूं, रेंजिंग फ्रॉम लोकेशन से लेके टोटल लैंड एरिया कितना है, कितने नंबर ऑफ फ्लैट्स हैं, टावर्स कितने हैं, हाइट ऑफ टावर्स कितनी है, एफएआर क्या है, कॉन्फ़िगरेशन क्या अवेलेबल है, साइजेस क्या अवेलेबल है, एक्सपेक्टेड पोजीशन कब तक है, यूएसपी और थीम्स क्या है दोनों प्रोजेक्ट्स की, स्पेसिफिकेशंस क्या है, एमेनिटीज क्या है, बिल्डर का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, इन्वेंट्रीज अवेलेबिलिटी की स्टेटस क्या है, पेमेंट प्लान क्या है, और कोई स्पेशल ऑफर चल रहा है इस टाइम पे, और प्राइसिंग क्या है। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना अगर आप इन 17 इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के ऊपर एक कंप्लीट एनालिसिस देखना चाहते हो before investing into any of this two properties. तो इससे इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, क्योंकि इस टाइप के इंफॉर्मेशनल वीडियोस मैं लगातार लेके आता रहता हूं। और अगर आपने कोई भी वीडियो मिस कर दिया तो समझ लीजिए आपने अपना लाखों करोड़ों रुपए का लॉस कर दिया। और क्यों मैं कह रहा हूं ये, मैं इसलिए कह रहा हूं कि बहुत बार लोग ये हमको कंप्लेन करते हैं कि मैंने राइट टाइम पे एंट्री नहीं करी इस प्रोजेक्ट के अंदर, मुझे पता ही नहीं चला। तो अगर आप बेल आइकन हिट नहीं करोगे तो आपके पास नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे, तो जो भी अपडेटेड प्रोजेक्ट आएगा उस पर आप फर्स्ट प्राइस पे एंट्री नहीं कर पाओगे। सेकंड है प्राइस। फर्स्ट प्राइस पे और राइट टाइम पे आपको एंटर करना बहुत जरूरी है अगर आपको रियल एस्टेट से, प्री लॉन्चेस से, फर्स्ट लॉन्च से अगर पैसे कमाने हैं तो रियल एस्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के साथ।
हाय गाइस, मेरा नाम है गौरव भारद्वाज।
तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और मैं यहाँ पे आपको सत्रह इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के ऊपर इसको कंपेयर कर देता हूँ प्रोजेक्ट को, सो that आप अपना एक फाइनल वर्डिक्ट ले सकें, अपना डिसीजन ले सकें। तो यहाँ पे शुरुआत करते हैं। जो पहली चीज है लोकेशन। तो जब भी आप किसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो लोकेशन देखना बेहद ही जरूरी होता है। तो अगर मैं लोकेशन आपकी इसके अंदर देखूं, एक्चुअल लोकेशन देखूं इन दोनों प्रोजेक्ट्स की, तो ये आपका गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड है और गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड के काफी नजदीक है दोनों प्रोजेक्ट आपका। ये गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड है, ये आपका सेक्टर 63 है और ये आपका सेक्टर 61 है। तो यहाँ पे इस कॉर्नर पे let me make it zoom, तो ये कॉर्नर का प्लॉट है सेक्टर 63 के अंदर, लगभग 25 एकड़ का डीएलएफ ग्रुप हाउसिंग के अंदर। तो ये कॉर्नर का प्रोजेक्ट है अगेन डीएलएफ का, ये भी आ, ये लोकेशन है इसकी गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे। और अगर सेक्टर 63 है, तिरसठ सेक्टर, और आप इससे थोड़ी सी पीछे की तरफ अगर आप चलेंगे तो आपको नजर आएगा सेम रोड पे ही है आ, आपका पुरी अरावलीज। ये पूरी द अरावलीज है, ये इसकी लोकेशन है। तो अगेन ये भी एक कॉर्नर का प्लॉट है। तो ये आपका गोल्फ कोर्स रोड से रोड आ रहा है, गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन के पैरेलल रोड है, हार्डली डेढ़ किलोमीटर पे यहाँ पे आपको गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड मिल जाएगा। तो ये इसकी लोकेशन है। तो यहाँ से अगर आप इस रोड पे से भी जाएंगे तो ये आपका एक्सटेंशन रोड आ जाएगा कुछ टाइम के अंदर। ये आपका गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड आ गया। और आने वाले टाइम के अंदर अगर फ्यूचर की बात करूं मैं यहाँ पे, तो ये जो डीएलएफ की लोकेशन है, यहाँ से भी इसकी कनेक्टिविटी है आपकी एक्सटेंशन रोड की। ये साउदर्न पेरिफेरी मार्क है गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड। तो यहाँ से भी ये रोड यहाँ तक बना हुआ है, आने वाले टाइम के अंदर इसकी भी कनेक्टिविटी डायरेक्ट हो जाएगी इस लोकेशन की। तो लोकेशन की बात करूं तो दोनों ही प्राइम लोकेशन है गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे, और मेरी रेटिंग रहेगी दोनों को नाइन आउट ऑफ टेन, क्योंकि दोनों ही कॉर्नर के प्लॉट्स हैं, दो सेक्टर रोड्स लगते हैं। अभी नेक्स्ट पैरामीटर्स देख लेते हैं। यहाँ पे टोटल लैंड एरिया कितना है इन प्रोजेक्ट्स के अंदर, और इसके अलावा कितने टावर्स आ रहे हैं दोनों प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो यहाँ पे 25 एकड़ के अंदर आपका डीएलएफ का सेक्टर 63 के अंदर प्रोजेक्ट है, जबकि जो पूरी अरावलीज है वो लगभग 10.3 एकड़्स का पैच है।
डीएलएफ के अंदर क्योंकि लैंड ऑलमोस्ट डबल है यहाँ पे, तो फ्लैट्स भी ऑलमोस्ट डबल हैं, तो यहाँ पे 1100 फ्लैट्स आएंगे अप्रोक्सीमेटली, जबकि यहाँ पे 650 अपार्टमेंट्स आएंगे। टावर्स की बात करूं तो डीएलएफ के अंदर 5 टावर्स हैं, पूरी अरावलीज के अंदर 4 टावर्स हैं। टावर्स की अगर हाइट की बात करूं तो ग्राउंड प्लस 40 की हाइट है आपकी सेक्टर 63 के अंदर और ग्राउंड प्लस 42 की हाइट्स है। यहाँ पे आपके पास 3.1 का ही एफ ए आर है दोनों के अंदर, बट यहाँ पे आपके पास 6 अपार्टमेंट है पर फ्लोर और एक टावर एक्स्ट्रा है। यहाँ पे आपके पास 4 अपार्टमेंट्स पर टावर है। तो डीएलएफ के अंदर एक फ्लोर पे 6 अपार्टमेंट्स हैं, पूरी अरावलीज के अंदर एक फ्लोर पे 4 अपार्टमेंट्स हैं। कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं अगर मैं यहाँ पे, जस्ट ए मोमेंट, कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं मैं यहाँ पे तो 4 बेडरूम प्लस सर्वेंट क्वार्टर है आपका और डीएलएफ 63 के अंदर एक ही साइज अवेलेबल है यहाँ पे, जबकि आपका पूरी अरावलीज के अंदर 3 बेडरूम प्लस सर्वेंट और 4 बेडरूम प्लस सर्वेंट के साइजेस अवेलेबल हैं। यहाँ पे अगर एग्जैक्ट साइज की अगर मैं बात करूँ, कॉन्फ़िगरेशन तो हमने देख लिया है साइज, तो यहाँ पे 4 बेडरूम प्लस सर्वेंट क्वार्टर का जो साइज है वो 3800 से 3900 स्क्वायर फीट है डीएलएफ 63 के अंदर। यहाँ पे आपका 3 बेडरूम प्लस सर्वेंट 2250 स्क्वायर फीट है और 4 बेडरूम प्लस सर्वेंट 2750 स्क्वायर फीट के दो साइजेस अवेलेबल हैं आपके पूरी अरावलीज के अंदर। अगर आपको अड़तीस सौ उनतालीस सौ स्क्वायर फीट से भी बड़े साइज हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा यहाँ पे आप आ, दो अपार्टमेंट ब्लॉक कर सकते हो एक ही फ्लोर पे, तो आने वाले टाइम के अंदर, और वो आपको इनिशियली ब्लॉक करने होंगे सो that आने वाले टाइम के अंदर आपको 8000 स्क्वायर फीट के आसपास का अपार्टमेंट मिल जाए, क्योंकि इस तरीके से डिजाइन करे हुए हैं अपार्टमेंट डीएलएफ ने कि एक विंग के अंदर दो अपार्टमेंट है और अगर आप दीवार हटाओगे तो आपका बड़ा अपार्टमेंट बन जाएगा। अगर मैं एक्सपेक्टेड पोजीशन की बात करूं यहाँ पे तो और टिकट साइज की बात करूं तो जो आपका डीएलएफ के अंदर जो टिकट साइज है वो 7.5 करोड़ ऑनवर्ड्स है और आपका पूरी अरावलीज के अंदर 4 से 5 करोड़ ऑनवर्ड्स टिकट साइज है, प्राइसिंग जो आ जाती है टेंटेटिव। एक्सपेक्टेड पोजीशन की अगर मैं बात करूं तो 2026 से 27 के आसपास पोजीशन मिलेगा दोनों प्रोजेक्ट्स का, यानी कि 4 से 5 साल हैं अभी। पूरी अरावलीज की भी जो कंस्ट्रक्शन है वो काफी अच्छी है, आ, इनकी भी अभी एक्सकेवेशन वगैरह स्टार्ट हो चुकी है, काफी इन्होंने भी प्रोजेक्ट्स डिलीवर करे हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और जहां तक डीएलएफ की है वो भी कंस्ट्रक्शन वगैरह शुरू नहीं हुई है, आ, फरवरी के आसपास से, आ, फरवरी के आसपास प्रोजेक्ट लॉन्च होगा। अगर मैं यूएसपी एंड थीम्स की बात करूं यहाँ पे दोनों प्रोजेक्ट्स की, तो यहाँ पे 14 एकर्स का ग्रीन है आपकी और पीछे की तरफ अरावलीज हैं आपके डीएलएफ के प्रोजेक्ट के अंदर। और जो ब्रांड नेम है डीएलएफ वो ही अपने आप में एक यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन है, यूएसपी है, क्योंकि जो डीएलएफ के कस्टमर्स होते हैं उनको डीएलएफ ही समझ में आता है और कोई प्रपोजिशन समझ में नहीं आती। अगर मैं आ, पुरी अरावलीज की अगर एक यूएसपी की बात करूं तो यहाँ पे अरावलीज जो इसका नाम ही है पुरी अरावलीज, तो अरावलीज फेसिंग अपार्टमेंट है यहाँ पे, दैट ये इसकी एक यूएसपी है। और कंस्ट्रक्शन कंपनी काफी ओल्ड है, 50 साल पुरानी कंपनी है, तो यहाँ पे भी आपको जो एक डिलीवरी है उसके अंदर टाइम प्रॉब्लम नहीं आएगी आने वाले टाइम के अंदर। स्पेसिफिकेशंस और एमिनिटीज की अगर मैं बात करूं तो दोनों प्रोजेक्ट के अंदर काफी हाई एंड स्पेसिफिकेशंस और एमिनिटीज हैं। अगर मैं आपकी बात करूं यहाँ पे पुरी अरावलीज की, तो यहाँ पे आपको you can see कि ये आपका साइट लेआउट है, 60-60 मीटर्स के दो आ, रोड लग रहे हैं यहाँ पे, अगेन अंदर 24 मीटर का रोड है। और ये टावर ए और बी अभी लॉन्च करे हैं और ये अभी फ्यूचर में अभी फेज टू लॉन्च होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लब है A, you can see B amphitheatre है, इसके अलावा सेंट्रल लॉन्स हैं आपके, पूल है, इन्फिनिटी पूल है, किड्स पूल सेपरेट है, शावर्स हो गए आपके, इसके अलावा आपके ड्राइव अवेज हो गए, पेविलियन, ग्रेट लॉन्स, इसके अलावा आपके soccer pitch, tennis court, cricket net, वो सारी एमिनिटीज आपको यहाँ पे मिलती हैं, you can see here. Alright, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो and you can analyse it later on also. अगर मैं बात करूं यहाँ पे डीएलएफ की, तो डीएलएफ के भी जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो काफी हाई एंड रहते हैं। अभी इसका साइट प्लान वगैरह अभी हमारे पास नहीं है, ऑलराइट, बट यहाँ पे भी आपको जो नॉर्मल फैसिलिटीज और एमिनिटीज मिलेंगी, लाइक जिमनेज जिम हो गया, स्विमिंग पूल हो गया, किड्स पूल हो गया, बैडमिंटन कोर्ट हो गया, टेनिस कोर्ट हो गया, squash court, kids play area, basketball, yoga areas, jogging, cycle track, table tennis, snooker pool, इसके अलावा पावर बैकअप हो गया, एसी वेटिंग लॉबी हो गई, सोलर हीटर्स हो गए, तो उस टाइप की आपको यहाँ पे फैसिलिटीज मिलेगी। Twenty four into seven water supply हो गया, और लिफ्ट्स हो गई, तो एक अपार्टमेंट, दो अपार्टमेंट्स के लिए तीन लिफ्ट दी हुई है, तो एक टावर के अंदर लगभग नौ नॉर्मल लिफ्ट है पैसेंजर और तीन सर्विस लिफ्ट्स आपको मिलेंगी। इसके अलावा twenty four into seven security मिलेगी, सीसीटीवी वीडियो सर्वेलेंस हो गया, फायर फाइटिंग सिस्टम्स हो गए आपके, स्मार्ट कार्ड एक्सेस हो गया। इसके अलावा अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करूं यहाँ पे तो वुडन फ्लोरिंग मिलेगी आपको, वार्डरोब, एसी फिटिंग्स और इटालियन मार्बल, वर्टिफाइड टाइल्स मिलेंगी आपको कॉमन एरियाज के अंदर। इसके अलावा मॉड्यूलर किचन मिलेगी आपको with hob chimney and refrigerator, geysers वगैरह। तो प्रीमियम बैच फिटिंग्स मिलेंगी आपको यहाँ पे, स्टोरेज कैबिनेट्स मिलेंगे। तो ये आपका नॉर्मल स्पेसिफिकेशंस एंड एमिनिटीज हैं दोनों प्रोजेक्ट्स के अंदर अगर मैं बात करूं तो।
इसके अलावा लेट्स मूव ऑन. तो अगर मैं यहाँ पे क्लब हाउस की बात करूं और बिल्डर ट्रैक रिकॉर्ड की बात करूं तो क्लब हाउस क्योंकि जो डीएलएफ का प्रोजेक्ट है वो डबल साइज का है, तो वहां पे जो क्लब का जो साइज है वो भी डबल है, लगभग एक लाख स्क्वायर फीट का। पूरी अरावली इसके अंदर फिफ्टी थाउजेंड स्क्वायर फीट के आसपास का क्लब है, क्योंकि वहां पे विसिनिटी छोटी है, दस एकड़ का प्रोजेक्ट है। बिल्डर का ट्रैक रिकॉर्ड की बात करूं तो मैं यहाँ पे डीएलएफ अगेन एक बहुत सॉलिड ब्रांड नेम है पूरे इंडिया के अंदर, 75 इयर्स का ट्रैक रिकॉर्ड है, डेढ़ सौ से ज्यादा प्रोजेक्ट्स है pan India, 300 million square feet area develop करा हुआ करा हुआ है, 40 million square feet operational rental portfolio है लाइक साइबर सिटी जहां से रेंटल इनकम आ रही है, तो लिक्विडिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेट कोई है नहीं। 100 मिलियन स्क्वायर फीट की डिलीवरीज हैं सिंस आईपीओ इन 2007 और 215 मिलियन स्क्वायर फीट का अभी डेवलपमेंट पोटेंशियल है डीएलएफ के पास। ऑल राइट, और अगर मैं पुरी की बात करूं, उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखूं तो यहाँ पे 50 साल की लेगेसी है इनकी भी, काफी पुरानी कंस्ट्रक्शन कंपनी है और काफी पहले वो कंस्ट्रक्शन कंपनी थी, कंस्ट्रक्शन करते थे और बिल्डर्स के लिए, बट बाद में वो बिल्डर्स बने हैं और मैं इनको काफी टाइम से देख रहा हूँ। गोल्फ कोर्स रोड पे इन्होंने काफी प्रोजेक्ट्स डिलीवर करे हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका पाम स्प्रिंग हो गया, जो एम आर एम जी एफ जब था उस टाइम एक काफी लग्जरी विलास और अपार्टमेंट कम्युनिटी थी जिसकी रीसेल वैल्यू भी काफी अच्छी है आज की डेट में गोल्फ कोर्स रोड पे। इसके अलावा डिप्लोमेटिक ग्रीन्स और एमराल्ड भी हैं जो इन्होंने Dwarka Expressway पे डिलीवर करे हुए हैं, उस स्टेज पे हैं वो चीज। इसके अलावा फरीदाबाद के अंदर भी कुछ लग्जरी प्रॉपर्टीज हैं लाइक आनंदा विलास हो गई। तो इस टाइप की हाई एंड प्रॉपर्टीज इन्होंने प्रीमियम लग्जरी प्रॉपर्टीज डिलीवर करी हुई हैं और मैंने काफी इनके भी अपार्टमेंट सेल करे हुए हैं इन द पास्ट. तो दोनों ही ब्रांड नेम अगर मैं बात करूं तो अच्छे हैं, सॉलिड है। इन्वेंट्री अवेलेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो आज की डेट में एज ऑन जनवरी 2022 दोनों के अंदर इन्वेंट्रीज आपको मिल जाएंगी अच्छी। पेमेंट प्लान की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो डीएलएफ के अंदर 25 25 50 का पेमेंट प्लान है, जबकि आपका पूरी अरावलीज के अंदर कंस्ट्रक्शन लिंक पेमेंट प्लान है, सीएलपी पेमेंट प्लान जिसको हम बोलते हैं। इसके अलावा स्पेशल ऑफर और प्राइसिंग की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो यस, यहाँ पे आपके पास स्पेशल ऑफर है। स्पेशल ऑफर अगर आपको जानना है तो आप हमारी टीम को कांटेक्ट कर सकते हो। और जो टेंटेटिव प्राइसिंग है अभी 21 से पच्चीस हजार रुपये पर स्क्वायर फीट के आसपास प्राइस आएगा आपका डीएलएफ का, और लगभग सत्रह हजार रुपये पर स्क्वायर फीट के आसपास का प्राइस है आपका आप पूरी अरावलीज का। और अगर यहाँ पे मैं बात करूं फाइनल वर्डिक्ट की तो you know again ये डिपेंड करता है कि आपका अगर बजट है, हाई बजट है, साढ़े सात आठ करोड़ से ऊपर का बजट है, तो आप डेफिनेटली डीएलएफ को कंसीडर कर सकते हो। नाइन आउट ऑफ टेन की रेटिंग है मेरी इसकी ओवरऑल, ऊपर जितने सेवनटीन पैरामीटर्स मैंने आपको बताए उनके बेसिस पे और अपने दस ग्यारह साल के एक्सपीरियंस को यूज करते हुए। पूरी अरावलीज की अगर मैं बात करूं तो ओवरऑल एट आउट ऑफ टेन रेटिंग है। अगर आपका मीडियम बजट है चार से छह करोड़ रुपए तो आप डेफिनेटली आप इसको कंसीडर कर सकते हैं।
तो विद दिस लास्ट मैसेज मैं आपको शुक्रिया कहना चाहूंगा यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए। Alright, so with this last last message, thank you so much once again for watching till here. अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन हिट कर दीजिए, क्योंकि इस टाइप के वीडियोस मैं लगातार लेके आता रहता हूं। और अगर आपने कोई भी वीडियो मिस कर दिया तो समझ लीजिए आपने अपना लाखों करोड़ रुपए का लॉस कर दिया, क्योंकि अगर राइट इन्फॉर्मेशन आपके पास टाइमली नहीं आई तो आप राइट टाइम पे और राइट प्राइस पे किसी भी नए प्रोजेक्ट्स में एंटर नहीं कर पाएंगे। तो उसको जानने के लिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, बेल आइकॉन हिट कर दीजिए, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए। इनकेस अगर आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप कॉल कर सकते हैं इन नंबर पे या नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, लिंक्डइन पे, जहां आपका मन करे। तो वीडियो को लाइक करने के लिए, नीचे कमेंट सेक्शन में अपना सवाल पूछने के लिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूं मैं भी आपको किसी और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।